आज मैं ख़ास ट्रिक के साथ होली स्पेशल ट्रेडिशनल पूरन पोली थाली की रेसिपी शेयर करूंगी। पसंद आए तो लाइक और शेयर कर दें और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें।
ये मैं एक कप चने की दाल ले रही हूँ। इसे अच्छी तरह धोकर दो घंटा भीगने के लिए रख देंगे। दो घंटा काफ़ी है, इससे ज़्यादा देर ना भिगोएं। दाल को भीगे दो घंटे हो गए हैं, इसका एक्स्ट्रा पानी निकाल देंगे। अब कुकर में डाल देंगे। इसमें क्वार्टर टीस्पून हल्दी पाउडर और आधा छोटा चम्मच तेल डालकर तीन कप पानी ऐड करेंगे। पानी ज़्यादा डालना है क्योंकि जो दाल का पानी होगा उसकी आमटी बनाएंगे, जो पूरन पोली के साथ खाने में बहुत ही ज़बरदस्त लगती है। अगर आमटी नहीं बनाना है तो आधा कप पानी ही डालें। अब कुकर का ढक्कन लगाकर चार सीटियाँ ले लेंगे और प्रेशर के निकल जाने के बाद ही कुकर का ढक्कन खोलेंगे। ये भीगी हुई दाल है, इसलिए ज़्यादा सीटियाँ ना लें, नहीं तो दाल ओवर कुक हो जाएगी। तो दाल जब तक भीग रही है तब तक पोली के लिए आटा गूँथ लेंगे। तो ये मैं एक कप गेहूँ का आटा ले रही हूँ। इसमें एक कप मैदा ऐड करेंगे। आप पूरा मैदे में या पूरा गेहूं के आटे में भी बना सकते हैं, लेकिन आधा मैदा और आधे गेहूं के आटे में पोली अच्छी बनती है। इसमें क्वार्टर टीस्पून हल्दी पाउडर और एक छोटा चम्मच तेल ऐड करेंगे। मैं आमटी भी बना रही हूँ, इसलिए आटे में मैंने नमक नहीं डाला है। अगर आप आमटी नहीं बना रहे हैं तो आधा छोटा चम्मच नमक ऐड कर लें, लेकिन ज़्यादा नमक न डालें। अब सबको अच्छी तरीके से मिक्स करके थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करेंगे और इसका नरम आटा गूँथ लेंगे। पानी मैंने नॉर्मल ही लिया है। तो ये मैंने नरम आटा गूंथ लिया है। अब हाथ में थोड़ा सा तेल लेकर इसके चारों तरफ लगा देंगे और ढक कर पंद्रह से बीस मिनट रेस्ट के लिए रखेंगे। चार सीटियाँ हो गई है, प्रेशर भी पूरा निकल गया है। अब कुकर का ढक्कन खोलेंगे। दाल अच्छी तरह से गल गई है। दाल का एक्स्ट्रा पानी छान लेंगे। दाल को स्ट्रेनर में ही रखा रहने देंगे ताकि पानी अच्छे से स्ट्रेन हो जाए और दाल ड्राई हो जाए, ताकि बाद में इसे ज़्यादा भूनना ना पड़े। तब तक आमटी बना लेंगे। तो आमटी के लिए दस से बारह कलियाँ लहसुन की, एक छोटा चम्मच ज़ीरा, एक मुट्ठी हरा धनिया और एक तिहाई कप सूखा नारियल लेंगे। इसे मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। अब सबको मिक्सर में डालकर पीस लेंगे। अब थोड़ा सा पानी ऐड करके इसकी चटनी बना लेंगे। तो ये आमटी के लिए मसाला तैयार है। अब कढ़ाई में दो बड़ा चम्मच तेल गरम करेंगे। तेल गरम हो जाए तो एक छोटा चम्मच ज़ीरा, एक छोटा चम्मच राई और थोड़े से कढ़ी पत्ता डालेंगे। ज़ीरा राई चटक जाए तो ये मसाला डाल देंगे। मिक्सर में पानी डालकर लगा हुआ मसाला भी पूरा ले लेंगे। अब इसमें क्वार्टर टीस्पून हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच तीखी लाल मिर्च का पाउडर, एक छोटा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, इससे रंग अच्छा आएगा और टेस्ट के हिसाब से नमक डालकर तेल अलग होने तक मसाले को अच्छी तरह से भूनेंगे। आधे घंटे पहले मैंने दो बड़ा चम्मच इमली को भीगने के लिए रख दिया था। मसाला भुनते भुनते इमली का पानी निकाल लेंगे। तो ये मसाला भी अच्छी तरह से भुन गया है, तेल अलग हो गया है। आमटी को अच्छा बनाने के लिए मसाला अच्छी तरह से भुनना ज़रूरी है। दाल का पानी भी अच्छे से स्ट्रेन हो गया है। दाल को फिर से कुकर में डाल देंगे और दाल के पानी को मसाले में ऐड करके मिक्स करेंगे।
बर्तन में थोड़ा सा पानी डालकर लगी हुई दाल भी पूरी ले लेंगे। आमटी पतली ही होती है, इस तरह से इसकी कंसिस्टेंसी होती है। अब इसमें इमली का पानी डाल देंगे और दो बड़ा चम्मच गुड़ ऐड करेंगे। मेरे पास पाउडर गुड़ है, आप गुड़ के छोटे टुकड़े भी डाल सकते हैं। अब लो फ्लेम पर इसे पाँच मिनट पकने देंगे, बीच बीच में चलाते रहें। अब हमने एक कप दाल ली थी तो उसी कप से नाप कर एक कप गुड़ लेंगे। ये परफेक्ट मेजरमेंट है, इससे पुरण पोली ना तो ज़्यादा मीठी होगी और ना ही आपको कम मीठी लगेगी। अब इसे मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए भूनेंगे। दाल के पानी को अच्छे से स्ट्रेन कर लिया था, इसलिए इसे भूनने में सिर्फ पाँच से सात मिनट ही लगेगा। भूनते भूनते गुड़ का पानी भी निकलेगा, जिससे ये थोड़ा पतला हो जाएगा, लेकिन फिर जल्दी ही ड्राई भी हो जाएगा। दाल को चम्मच से मैश भी करते जाएं। पूरन पतला नहीं रहना चाहिए, नहीं तो आप पुरण पोली नहीं बना पाएंगे, और ना ही ज़्यादा ड्राई होना चाहिए, नहीं तो पूरन अंदर ठीक से स्प्रेड नहीं होगा। आमटी को भी पकते हुए पाँच से सात मिनट हो गए हैं। इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा, खट्टा मीठा और तीखा होता है और पुरण पोली के साथ आमटी का कॉम्बिनेशन एकदम परफेक्ट है। तो आमटी तैयार है, फ्लेम को बंद कर देंगे। और ये भी अच्छे से भुन गया है, पानी ड्राई हो गया है और दाल भी बर्तन छोड़ रही है। अभी आपको ये हल्का सा पतला और थोड़ा ज़्यादा सॉफ्ट लगेगा। ठंडा होने के बाद ये थिक हो जाएगा। तो कुकर को फ्लेम से हटा देंगे। अब इसमें क्वार्टर टी स्पून इलायची पाउडर, क्वार्टर टी स्पून जायफल का पाउडर और दो पिंच नमक ऐड करेंगे। चुटकी भर नमक मीठे के टेस्ट को और ज़्यादा बढ़ा देता है। इलायची और जायफल के पाउडर से पूरन में बहुत ही अच्छी खुशबू और फ्लेवर आएगा। अब सबको मिक्स करेंगे और थोड़ा ठंडा होने देंगे। तो दाल जब तक थोड़ी ठंडी हो रही है, पोली के लिए आटा रेडी कर लेंगे। आटे को रखे आधा घंटा हो गया है, आटा अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। अब इसे चार से पाँच मिनट और नीट करेंगे और आटे को इस तरह से पटकेंगे, जिससे इसकी इलास्टिसिटी यानी खिंचाव बढ़ जाएगा और ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा। ये देखिए आटा कितने अच्छे से स्ट्रेच हो रहा है, टूट नहीं रहा है। ऐसा आटा रेडी करेंगे तो पोली सॉफ्ट और परफेक्ट बनेगी, अच्छे से फैलेगी और टूटेगी नहीं। और अगर आप पहली बार पुरण पोली बना रहे हैं तब भी आप इसे इतने परफेक्टली बना लेंगे जैसे कि आप हमेशा से बनाते आ रहे हैं। तो पोली के लिए आटा रेडी है, इसे ढक कर रख देंगे। तो दाल थोड़ी ठंडी हो गई है, लेकिन पूरी तरह से ठंडी नहीं हुई है, हल्की से गर्म है अभी। तो पुरण पोली के लिए, जैसे पोली के लिए आटा अच्छे से नीड होना ज़रूरी है, वैसे ही पूरन भी परफेक्ट होना चाहिए। तो पूरन एकदम महीन होना चाहिए। तो एक तरीका यह है कि स्ट्रेनर में दाल को डालकर चम्मच से इस तरह से निकालते जाएं, लेकिन इसमें टाइम और मेहनत ज़्यादा लगेगा, या फिर सिलबट्टे पर दाल को बारीक पीस लें। और मिक्सर में ये ज़्यादा थिक होने की वजह से प्रॉपर घूमती नहीं, जिससे एकदम बारीक नहीं होती। और फोर्थ बेस्ट ट्रिक है जो आपको यूट्यूब पर कहीं नहीं मिलेगी। अगर आपके पास ये सेव बनाने की मशीन है तो इसे यूज़ करें। मैं इसमें मोटी सेव बनाने वाला सांचा लगा रही हूँ। इसमें दाल डाल देंगे जितनी आ जाए। इसमें ये पूरी दाल सिर्फ तीन राउंड में फटाफट निकल जाएगी और बिल्कुल महीन हो जाएगी। इससे आपका टाइम और मेहनत दोनों बचेगा। और ये देखिए दाल एकदम फटाफट निकल रही है और एकदम बारीक होकर निकल रही है।
ये देखिए, पूरन एकदम महीन हो गया है और थोड़ा ठंडा और ड्राई भी हो गया है और सॉफ्ट भी है। पूरन ड्राई और सॉफ्ट होना चाहिए तो पूरन पोली एकदम नरम और बहुत ही बढ़िया बनेगी। तो पूरन अभी पूरी तरह से ठंडा हो गया है, बिल्कुल भी बर्तन में चिपक नहीं रहा और सॉफ्ट भी है। तो यहाँ एक टिप है कि अगर पूरन थोड़ा पतला लगे तो घबराए नहीं, पूरन को चार से पाँच मिनट मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए भून ले तो इसका एक्स्ट्रा मॉइस्चर निकल जाएगा और थोड़ा ठंडा होने के बाद ये ड्राई हो जाएगा। लेकिन ज़्यादा ना पकाए, नहीं तो ये बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाएगा। ये ड्राई और सॉफ्ट दोनों होना चाहिए। तो अब पूरन पोली बनाना शुरू करते हैं। तो आटे का एक छोटा पेड़ा बनाएंगे, ज़्यादा बड़ी लोई ना लें, ये स्ट्रेच होकर बड़ी पोली बनेगी। अब थोड़ा सूखा आटा लगाकर इसे कटोरी की तरह बनाएंगे, सेंटर में हल्का सा थिक रखें। अब जितना आटा लिया है उतनी ही पूरन लेकर लड्डू की तरह बनाएंगे और इसके अंदर रखकर इस तरह घुमाते हुए बंद कर देंगे। अब पहले हाथ से ही इसे हल्का सा इस तरह से बड़ा कर लेंगे और फिर सूखा आटा लगाकर हल्के हाथ से घुमाते हुए बेल लेंगे। तो जिस तरह से मैंने आटा नीट करना बताया है, अगर आप बिल्कुल वैसे ही नीट करेंगे तो पोली बहुत ही आसानी से इस तरह से स्ट्रेच होगी और बिल्कुल भी फटेगी नहीं। इसे आप जितना चाहे उतना पतला कर सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है। और पूरन भी अगर आपने बिल्कुल सही बनाया है तो बिल्कुल भी आटे में से बाहर नहीं आएगा और बिल्कुल आसानी से आप पोली को बेल लेंगे। तो इसे तब तक बेलना है जब तक ये हल्का सा ट्रांसपेरेंट नहीं हो जाता। ये देखिए मैंने इसे इतना पतला रखा है। अब इसे गर्म तवे के ऊपर डाल देंगे और जब हल्के हल्के इसमें बबल्स दिखने लगे तो इसे फ्लिप कर देंगे। अब इसके ऊपर घी लगाएंगे। चारों तरफ अच्छे से घी लगाने के बाद इसे फ्लिप कर देंगे और दूसरे साइड भी अच्छे से घी लगाएंगे। और ये देखिए पूरन पोली कितने अच्छे तरीके से बिल्कुल गुब्बारे की तरह फूल गई है। तो इस तरह की पूरन पोली बहुत ही अच्छी नरम बनती है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। दोनों साइड से इसे अच्छी तरह से सेक लेंगे। तो दोनों साइड से पूरन पोली अच्छी तरह से सिक गई है और दिखने में बहुत ही खूबसूरत लग रही है। हल्दी डालने की वजह से बहुत ही अच्छा कलर आया है। अगर आपको स्टफिंग में पूरन ज़्यादा पसंद है तो आटे की लोई छोटी बनाएं और पूरन का लड्डू थोड़ा बड़ा बनाएं, तब इसमें पूरन के अंदर थिक लेयर आएगी। कम आटा और ज़्यादा पूरन वाला भी पूरन पोली खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। और इसे बेलने में आपको बिल्कुल भी परेशानी नहीं होगी, जितना बड़ा आप चाहे इसे पतला बेल सकते हैं क्योंकि आटा अच्छे से स्ट्रेच होगा। बस हल्के हाथ से बेलें। इस तरह से सारी पूरन पोली बना लेंगे। तो ये दूसरी पूरन पोली भी तैयार है। अब मैं आपको इसे सर्व करके दिखाती हूँ। अगर गर्मा गर्म तवे से उतार कर आप सीधे सर्व करने वाले हैं या खुद खाने वाले हैं तो गरम गरम पूरन पोली के ऊपर आप एक्स्ट्रा घी डालकर खाइए, और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगी अगर आपको घी पसंद है तो। तो थाली में हल्का गर्म दूध रखेंगे। पूरन पोली दूध के साथ खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगती है। गर्मा गर्म आमटी, घी, दूध के जगह आप श्रीखंड भी रख सकते हैं। और ये हमारी मज़ेदार पूरन पोली। और अब अंदर से पूरन पोली को देखिए, ये कितनी पतली बनी है और एकदम सॉफ्ट है और स्टफिंग भी बिल्कुल एक सी हुई है। तो ये हमारी Maharashtrian Holi special traditional puran poli thali बनकर तैयार है। इस होली पर इसे ज़रूर बनाएं और आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताएं।